अभी तक केशो अप्रभाकर भारती निर्मिती नहीं आए अभी तक कैसे क्या नहीं आए हमने आमोल को तो कभी का बेज दिया है उनको बुलाने के लिए हो अमोल है वो कहीं और चला गया होगा आप ज़रा फोन करके पूछिये ना कहा रहे गए अरे अन्ना कमोन है खुशकपरी देता हूँ आ बोला बोला अन्ना आरे केशाव किदर हो तुम लोग आमोल मिला ना तुम लोग आये क्यों नहीं आभी तक आरे आरे अन्ना अब बस मेरा और मेरे मार्क दर्शन में जिस किसे ने भी गायत्री को डूंडा है उन सब के स्वाग तुझे गायत्र मिली है? मन्झे गाय है? साथ में är? अच्छा को डूंडा कितना जूट बोल रहा ह सुआँ मचंकर अआलो केशाव तैसे साथ मेरे आत करवां ना मेरी गायत्री से दूसरी नई प्रभाकर के कंदे पर इतनी बार बंदूक रखी है तुने कि उस कंदे को कंदा देना पड़े ऐसी हालत हो गई है अब आजा तुम लोग घर पे आजाओ रहे सब लोग अन्ना खाने में क्या बनाओ उदर खड़े खड़े बनाने वाली है तू भारती नहीं अन्ना घर आके पूछूंगी उसके बाद बनाओंगी तो टाइम वेस्ट होगा ना इसलिए पूछ रही हूं बताईए ना खाने मे क्या बनाओ अभी भारती बार देख हामेशा तू मुझे पूछती है खाने में क्या बनाओ तू जो कुछ भी बोलता हूँ तू बरा बरा कहके जाती है और फिर वापस आती है लेकिन अन्ना इसा बोलते हुए तो फोन पे तो ये सब करने का मजा नहीं आएगा ना तू घर फिर हम ससूर बहु मिल के खेलते हैं खने में क्या बनाओ बरा बरा लेकिन ना आएगा अब बरा बरा अब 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 हाए हाए इन्ही आदाओ पे तो मैं हार जाता हूँ हार ना तो पड़े गई जीतने की आदा जो है हम और हमें तुम्हें जीत्यों में देखने की जाने मन वरना हम भी कोई कच्चे खिलाडी नहीं है वो तो कल पता चल जाएगा मिस्टर खिलाडी जब मैं तुम्हें वीटी के खेल में हार आँगी इतनी बड़ी लड़ाई में तुम्हार गई हो तो इस छोटी गेम में तुम्हें सामने से हार जाओंगा कौन से बड़ी लड़ाई परमपरा और प्रीवर्त जिनक्य आखिर थाकार के तुम्हें लेने आ रहे थे तुम और ऐंना ये तुमारी गलत फ्हापिजयए अ अभीषेग अम थाकार कर नहीं उस प्यार की खाते तुम्हें लेने आ रहे थे जिसके कद्र तुम्हें होना हो, हमें जरूर है और यही फर्क है, तुम्हें और मेरे अन्ना में तुम अपनी जीत पर इतरा रहे हो और वो तुम्हें जिता कर मुस्कुरा रहे है वो तुमसे नहीं, अपने दिल से हारे है और एक बात याद रखना अभी शेक अभी तक ये लड़ाई खतम नहीं हुए ना तुम्हारी परिवर्तन की सोच जीती है ना हमारी परंपरा हारी है ये जंग तो अभी जा रही है और केशव वो तु गायत्री को लेक्टे आने वाला था घर पे उसका क्या हो गया अना अप समझे नहीं ये जूट बोल रहा था आपसे अच्छा मुझे तो मालूम है नहीं पड़ा कि ये जूट बोल रहा था नहीं अना मुझे पता है आपको पता है अरे बुद्धी के बाई जब तुझे पता है कि मुझे पता है तो फिर क्यों बोल रहा है मुझे कि यह जोग बोल रहा था करके? क्यूंकि मुझे लगा कि आपको पता नहीं चला कि केशव जूट बोल रहा है मतलब पहले ऐसा लगा लेकिन अभी जब आपने मुझे ऐसा बोला ना कि आपको पता ही नहीं चला यहां उन्होंने मेरे गाने पर चंदर मुखी है चंदर मुखी नए इसे बालनी थी एदर उदेर इदर है इसा कौनसा गाना बनाया थे तुने जड़ा सुना बादल से बारिश आती है क्योंकि होता है उसमें पानी वाँ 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 इस बर सच मुझ में अच्छा लेकर आया बादल से बारिश आती है क्योंकि होता है उसमें पानी आगे आगे बोल बैस जब रोती है क्योंकि होता है आखों में पानी माइस हां का पानी तो बारिश का पानी बैस की आंक एक हुए माइस नानी जेल की सलाक है यह गाना यह गाना वो चंधर-बृख कि ताई को अच्छा लगा यह गाना वो बेचारी दुखी है न और ये आख में से पानी लेके आया बला 22 कि आख में पानी लाया लेकिन इसलिए उसको बेचारी को अच्छा लगा बहुत बावुक है न वो चंदरमुकी अन्ना? वो चंद्रमुकित आई और सुलक्षना कई दिन से आई नहीं है और अब तो उनका फोन भी बंदा आ रहा है ठीक है ना सीजन खतम हो गई अभी क्या जुरूद है उनकी मुरूदे यह मरूदे क्या मरूदे अरे हाँ चलो अभी तुम्हे पता नहीं था बता देता हूँ वो मैने जो निर्णे लिया आभिशेक और महेंद्र भाव को बैंगलोर जाके वापस लेके आने का वो बेचारी चंद्रमुखी की वज़से लिया था मैने ऐसी क्या बात हुई थी अन्ना आरे निर्मिती भूल गई क्या वो उस दिल चंद्रमुखी बेचारी बेहोश हो गई थी अब बेहोश हो गए थे महेंद्रा हो ना पड़ा उर्मिला अन्ना भाई को मजबूर करने के लिए इमोशन का एक मजबूत हथोड़ा मानना जरूरी बन गया था तो किचन में कचोरी बनाते बनाते मैंने उस दिन ऐसा किया लपाक चपाक लपाक चपाक कड़ाई है छोरा और छोरी कचोरी चोरे से मिल गई छोरी छम चम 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 लव की ये स्टोरी कचोरी तले छोरियां चले खाने वाले के दिल पे कचोरी तले हम सब यूँ मिलके सकी हम सब यूँ मिलके मेरे रगू को भी मेरे हाथ की बनी कचोरी बहुत पसंद थी चला गया मेरा रार घोबा अपनी आई को छोड़कर अपनी पत्थी को छोड़कर हत्यारी हु मैं अत्यारी हत्यारी इतनी बड़ी हत्यारी इतने बड़े हत्ते आरे, हत्ते आरे, हत्ते आरे, चंद्रमुकित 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 आरे, हहbereich है सुप शुप बोल भारती बढ़ना अच्छा न्हे तुम कह रहे हो तुम तो यह ही चातियोड कि यह बेचारी मर जाए चंधर्मुकी आहू आटकार चिडको कोी पाणी पौनि चिडको कोई क्यो मेम मैं सुधा चिडकता हूं मैं हें चिडकोंगा जैरने चंधरमुकी च यारी चंद्रमुखी गोध में लेकर इचिड़को ना पानी आहाँ तुम क्या ऐसे गोध ने बीद ने ऐसे क्या कुछ भी बोलती हो चंद्रमुखे आला आला जिन्दा है जिन्दा है कहा हूं मैं समबल की समबल की माफ करना अन्ना सेफ थोड़े चक्कर आ गए थे अरे ऐसे कैसे ही चक्कर आ गए ओ पिरेशर बेशर कम ज़्यादा हो गया क्या तुम चलो अब भी क्या भी चलो मेरे साथ डॉक्टर के पास चलो नहीं नहीं मैं ठीक हूं अभी ओ ऐसे भी डॉक्टर से कहां दूर होने वाला है ये दर्द ये दर्द तो अब मेरी जान के साथ ही जाएगा ऐसा क्या बूल रही हो तो क्या बोलो अन्ना से मेरे दिल का ये दर्द दूर नहीं हो सकता अपने सुनभाई का सुआग चीना है मैंने मैं जिम्मेवार हूं है चंद्रमुखी आणटी आप क्या बोल रही है ऐसा कुछ नहीं है मैं बिल्कुल सही कह रही हूं गायत्री अब तुझे कैसे समझाओ जी के बटा उधारन दे के समझाने की कोशिश करती हूं मान लेकिए ये मेरी सुन भाई गायत्री है और मैं अन्ना साहिब हूँ इतनी दूबली क्योंकि अन्ना साहिब ने भी मेरी तरह अपने बेटे को घर से बाहर निकाल दिया है न मेरी ये सुन भाई बिल्कुल देरी तरह गायत्री मेरे विचारों की लड़ाई में मेरा साथ दे रही और मेरा राखोबा मान लेकि तेरे अभी शेक तो इस अन्ना साहिब ने गायत्री के पती को घर से बाहर निकाल दिया बिना सोचे समझे के एक अकेली जा कैसे जिएगी अपने पती के पिना कैसे जिएगी और मेरे अभीशेक ना अत्मत्या कर ली चंद्रमुके क्या बोल रही हो तुम मेरा अभीशेक ऐसा वैसा कुछ नहीं करेगा बैबी ऐसा ही सोचती थी जोचना ताही लेकिन कर ली ना हत्मत्या मेरे राखोबा ने कर ली ना उसकी वज़ा है ये अन्ना साहिब और दूखी कौन है तो मेरे गायत्री राखोबा को गर से नहीं निकालना चाहिए था वना अग मेरा राखोबा सिंदा होता बरोबर बोल रही है चंद्रमुके मेरी ही भूल है ये लेकिन मेरी भूल की वज़ा से अगर आभीशेक ने अगर आभीशेक ने मैं इतना ढर गया था ना कि मैंने तभी नीरने ले लिया कि मैं अपने आभीशेक को वापस लाकर ही रहूंगा इसलिए हमारे घर में आभी जो राम राजे आया है ना उसके लिए मैं चंद्रमुकी का खुब-खुब आभारी हूँ लेकिन एक बात बरी महींगे इसलिए उन दोनों के बार में कुछ भी बोलने से पहले हजार बार सोचना करी के नारद लेकिन अन्ना अब करे क्या आप कैसे बुलाएं उनको उनका फोन भी बंद आ रहा है अरे अन्ना भाई किसके फोन की बात हो रही है और वो मेरी चंद्रमुकी है ना आपकी मेरे मेरे हम लोगों के घड़ पे जो नाष्टा बनाने में मदद करने वाली महीला है ना उसका संपर्क नहीं हो रहा है वहां कि निर्मिती है मैं काम करता हूँ महीन मैसेज छोड़ देता हूँ तो फिर क्या है ना वो जबी भी फोन चालू करेगी ना तो मेरा मेसेज पहुच जाएगा और फिर मेरे मोबाल में टिंग ऐसा बजेगा तो मुझे पता चलेगा कि फोन चालू हो गया फिर मैं फोन करके बुला लूँगा और वो आ जाएगी मेरी बात मानती है चंद्रमुखी यह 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 अईसा करके अईसा दबा के बोल चकते है हालो चंद्रमुखी नहीं बोल रहा हूँ पेचाना क्या कैसे क्या तब बरुबत तो इसे नारज बिराज हो क्या है हाल फोन बंद करके बैठ गई तूं आप यह कभी से प्रेत्न कर रहा हूं चंद्रमुखी तुम्हारा फोन लग नहीं रहा है हाल आभी जल्दी आजाओ नहीं दर तुम्हारा जर्शन अभी लासी अन्ला गोकले जल्दी आना हाँ जल्दी से आजाओ देज दिया मैसेज अचे यह बजाया क्या तूं फोन चालो होगा तो मैसेज मिलेगा ना अना भाई सारी है लेकिन अब तो आपको चंद्रमुखी के याद में जिन्देगी भर बस तडपना ही होगा अरे पापरे यह चंद्रमुखी वाला फोन कहा गया ममी यह पापर कोट इस तरह सोफे पर क्यों पढ़ा है जो यह न बगवाल कितनी बार हजार बार बोला है मैंने तरह पपा को कि दोने के कपड़े बात्रूम में मशीन में डालते जाओ लेकिन वह नहीं मानेंगे बिटा तुझे वेब चेक करके डाल दे ना जरत होने में है वह फोन छे यह कोंचा नय फोन ये पापा ने ये ओफ क्यों है अन करते हो ये चंदर मुख्यी कहा फोन कहा रख दियां मैंने अरे ये टिंग टिंग बजा केशाव प्रभाकर चंदर मुख्यी का फोन चालू हो गया है मेरा मेसेज मिल गया उसे देखो अभी टिंग इसमें बजा है वह फोन लगाता हूँ चंदर मुख्यी को ये पकवान चंदर मुख्यी का फोन चलते चलते राशने में कहीं किरतो नहीं गया इसी क्या हाथ तो नहीं लग या फोन क्या कर रहे हूँ ये ये उनके बात नहीं करतें क्या कर रहे हूँ है अज़ा बहुत अपर वह बात रहे हैं कर वह चंदर मुख्यवाला फोन तो कल मैंने जो कोट पहना था उसकी जैब में था और वह कोट और मेंने धोने में डाल दिया निवर गया तो हमिला कर मिला सुन वो चंद्रमुखी वाला फोन मेरी कोड की जेड में हुआ रिंग जा रही है रिंग जा रही है अभी उटाएगी हूँ अन्डस आए लेकिन पापा तो अन्ना का नाम उटा भाव लिखते है हालो हालो चंद्रमुखी इधर हो तुम आई क्यों नहीं इतने दिनों से फोन भी बंद रखा तुम्हें सिनेफोन उठाया आई से थोड़ेने चलेगा हां चंद्रमुखी अन्नाम मैं गायत्री बात कर रहे हूं गायत्री और यह फोन तो मुझे पापा की जेब से मिला है अरे चंद्रमुखी का फोन महेंदर भाव की जेब में गायत्री बेटा चंद्रमुखी का फोन तुमारे पापा की जेब में कैसे आया हुआ मैं सोच रहे हूँ रुकिए मैं मम्मी को पूछतिए उनको पताऊ का मम्मी होँआ बैटा हो आभी यह आभी हाँ मम्मी यह चंद्रमुखी अन्टी का फोन मुझे पापा की जेब से मिला लाला मैं मैं समझाती हूँ अना भाई को अलो अना बाई कैसे अनी आप तो एरान हो गए होंगे ना किये चंद्रा मुकी का फोन महेंद्रों के पास से खैसे तो मैं बताती है ना आपको